हेलो फ्रेंड्स, मैं निशांत चौधरी आप सभी का अपने और आप सभी के चैनल the science comrade में स्वागत करता हूं। जैसा कि आप सभी को पता है, मैं अपने रियल लाइफ एग्जांपल के थ्रू आप सभी के कॉन्सेप्ट को क्रिस्टल क्लियर कराता हूं। आज उसी सीरीज यानी organic chemistry में मैं आपके लिए लाया हूं आठवां लेक्चर। आज हम बात करेंगे बच्चों दूसरी प्रिपरेशन ऑफ haloalkane और haloarenes. तो पहले लेक्चर में मैंने आपसे क्या बात की थी प्रिपरेशन के, तो पहले लेक्चर में मैंने फ्री रेडिकल halogenation पर बात की थी बच्चों, मतलब एल्केन से haloalkane बनाया था। आज मैं आपसे बच्चों बात करूंगा, आज जो ये वीडियो मेरा रहने वाला है वो सेकंड लेक्चर रहने वाला है प्रिपरेशन ऑफ haloalkane और haloarenes का। तो बच्चों आज हम क्या बात करेंगे, तो हम क्या करेंगे बच्चों, सबसे पहले हेडिंग डालते हैं haloalkane एंड haloarenes. बच्चों दोबारा से मैं निशांत चौधरी आप सभी का अपने और आप सभी के चैनल the science comrade में स्वागत करता हूं और हम हेडिंग डाल रहे हैं haloalkane और haloarenes. आज हम बच्चों किस टॉपिक पर बात करेंगे, किस मुद्दे पर बात करेंगे, तो बच्चों मैं आपको पहले ही बता दूं, आज हम क्या करेंगे, दूसरी प्रिपरेशन पर बात करेंगे। तो क्या प्रिपरेशन के दूसरा टॉपिक क्या है, हम क्या करेंगे आज बच्चों, एल्कीन से क्या बनाएंगे, haloalkane. बच्चों क्या बनाएंगे, haloalkane. तो एल्कीन से haloalkane कैसे बनाया जाए, क्या क्या मेथड हैं, उन सबको आज हम डिटेल में कंप्लीट करेंगे। आज के लेक्चर को खत्म होने तक बच्चों मैं विश्वास दिला रहा हूं आपको, आज के लेक्चर को खत्म होने तक आप एल्कीन से haloalkane का कोई भी क्वेश्चन आ जाता है उसको छोड़ेंगे नहीं। यहां पर आज का जो, जो कॉन्सेप्ट है उसमें एक दो नेम रिएक्शन भी आएगी, वो भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वो जहां पर आएगी वहीं बताऊंगा। तो सबसे पहले क्या कर रहा हूं मैं आपको एक चार्ट के थ्रू आपके दिमाग में डालने की कोशिश करूंगा कि एल्कीन से सबसे पहले haloalkane तक पहुंचने के तरीके कितने हैं। तो एक दो तरीका है, उन तरीकों में से भी हम मैकेनिज्म को हटा के डायरेक्ट नेम रिएक्शन भी ला सकते हैं बिल्कुल। तो बच्चों बिल्कुल जीरो लेवल से स्टार्ट करते हैं, जैसे कि आपको सभी को पता है आपके गुरुजी जीरो लेवल से स्टार्ट करके और पूरे कॉन्सेप्ट को खत्म करते हैं। तो मेरा जो कॉन्सेप्ट है ये चलता है। तो आपको इस लेक्चर के खत्म होने तक एल्कीन से haloalkane कैसे बनाया जाए, क्या-क्या होगा, कौन सी नेम रिएक्शन है, सब आपके दिमाग में डाल दूंगा। तो आओ बच्चों मैं स्टार्ट करता हूं एल्कीन से haloalkane तक बनाने के लिए क्या-क्या चीजें हैं। तो मैं एक और हेडिंग डाल देता हूं बच्चों, प्रिपरेशन ऑफ एल्कीन। तो बनेंगी किससे, क्या-क्या है, फिर हम डिटेल में जाएंगे। तो हेडिंग डाली preparation of haloalkane from allenes, haloalkane from alkene. अब सबसे पहले बच्चों haloalkane आप जानते हो, haloalkane आप जानते हो, एल्कीन क्या होता है? एल का मतलब होता है number of carbon chain, ene का मतलब होता है डबल बॉन्ड। तो आपको ये भी शब्द स्पष्ट है। तो सबसे पहले हम पहुंचे कैसे बच्चों, तो ये चार्ट आपको इंपॉर्टेंट है, ये आपको ध्यान रखना है। पहले पहुंचा कैसे जाए, क्या-क्या होगा, क्या-क्या नहीं होगा। तो सबसे पहले अगर बात करूं बच्चों तो हमें याद रखना है हेलोजनेशन, और दूसरे नंबर पे हमें याद रखना है बच्चों, दो तरीके से हम यहां तक पहुंचेंगे, hydrohalogenation, hydrohalogenation. तो दो मेथड हैं बच्चों जिसके द्वारा हम एल्कीन से क्या बना सकते हैं, haloalkane. तो पहला है हेलोजनेशन, दूसरा है हाइड्रोहेलोजनेशन। बच्चों एक मिनट में बस कैमरा चेक कर लूं कि सही से चल रहा है कि नहीं, क्योंकि बहुत ज्यादा दिक्कत हो जाती है, तो मैं थोड़ा चेक कर लूं। बिल्कुल सही चल रहा है बच्चों, आ जाओ हेलोजनेशन और हाइड्रोहेलोजनेशन। तो बच्चों सबसे पहले मैं आपको बताऊं हेलोजनेशन और हाइड्रोहेलोजनेशन, तो ये तो बस चार्ट के फॉर्म में आपको स्टेबलाइज कराऊंगा आपके दिमाग को, देन हम इनको एक एक करके डिटेल में पढ़ेंगे। मैं आपसे कहूं हेलोजनेशन में दो तरीके से आएंगे, एक सिमेट्री के लिए और एक अनसिमेट्री के लिए। कहने का मतलब है सिमेट्रिकल एल्कीन और अनसिमेट्रिकल एल्कीन। कहने का मतलब है दो दो केस दोनों में पढ़ेंगे, हमारे गुरुजी ने बताया। इसमें क्या होगा, अनसिमेट्रिकल, अब आप स्पेलिंग लिख लेना एल्कीन, तो इसमें दोनों केस चलेंगे। अब इसमें कौन से केस चलेंगे हाइड्रोहेलोजनेशन में बच्चों, इसमें भी सिमेट्रिकल एल्कीन, मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूं बच्चों क्योंकि जगह नहीं है इतनी और वैसे भी आप समझदार हो, अनसिमेट्रिकल एल्कीन, तो इसको भी हम बच्चों डिटेल में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले बच्चों जानो क्या बात है, हमारे गुरुजी ने हमारे दिमाग को इंडिकेशन में ला दिया, सोचने पे मजबूर कर रहा हूं। अगर आप इसको लेक्चर को मेरे को बिल्कुल अच्छे से देखने की कोशिश कर रहे हो, haloalkane की प्रिपरेशन एल्कीन से करनी है, हम पहुंच कैसे सकते हैं, तो दो मेथड हैं। पहला मेथड है बच्चों हेलोजनेशन और दूसरा मेथड है बच्चों हाइड्रोहेलोजनेशन। तो हेलोजनेशन होता क्या है बच्चों, मैं आपको बता चुका हूं फ्री रेडिकल हेलोजनेशन। तो यहां पर क्या है एक्स, और एक्स क्या आएगा दो बार, फिर कल बार आई आंटी, फ्लोरीन लोगे कितनी बार दो बार, क्लोरीन लोगे कितनी बार दो बार, ब्रोमीन लोगे कितनी बार दो बार, आयोडीन लोगे कितनी बार दो बार। तो बच्चों हेलोजनेशन का भी मतलब आपके गुरुजी ने खत्म कर दिया, आपको ट्रिक बता चुके हैं। जिन भी भैयाओं ने पुराने वीडियो नहीं देखे तुरंत जाएं science comrade haloalkane and haloarenes, मेरे वीडियो सभी निकल के आ जाएंगे, प्लेलिस्ट भी मैंने डाल दी है। तो फिर कल बार आई आंटी, हेलोजनेशन का मतलब होता है कोई भी हेलोजन हो, दो बार हो, तो हेलोजनेशन क्रिस्टल क्लियर। अब हाइड्रो हेलोजनेशन क्या होता है बच्चों, इसको डिटेल में हम पढ़ेंगे, इसको भी डिटेल में पढ़ेंगे। सबसे पहले आप इस चार्ट को लिखो। और हाइड्रो हेलोजनेशन की बात करूं तो हाइड्रो शब्द से क्या आ रहा है बच्चों, हाइड्रोजन। हेलोजनेशन से क्या आ रहा है, एक्स। तो मुझे बताओ ये क्या क्या हो सकता है बच्चों, H F, S C L, H B R, H I. तो आधे से ज्यादा कॉन्सेप्ट तो बच्चों यहीं खत्म कर दिए। हाइड्रो हेलोजनेशन खेल खत्म। हाइड्रो का मतलब हाइड्रोजन, हेलोजनेशन का मतलब हेलोजन ग्रुप सत्रह की फैमिली का कोई भी मेंबर। फ्लोरीन हो सकता है क्या बच्चों? बिल्कुल। क्लोरीन हो सकता है क्या? बिल्कुल। आयोडीन हो सकता है? बिल्कुल। ब्रोमीन हो सकता है? बिल्कुल। हेलोजनेशन का मतलब एक ही हेलोजन दो दो बार, खत्म बच्चों। इसको आप अपने दिमाग में डालो, मैं बोर्ड मिटा देता हूं और हम इससे स्टार्ट करते हुए यहां पर खत्म करेंगे और इस लेक्चर में आपको कॉन्सेप्ट को क्रिस्टल क्लियर कर देंगे। तो मुझे लगता है बच्चों आप सभी ने ये लिख लिया होगा। अब हम चलते हैं हेलोजनेशन की तरफ। तो बच्चों हेलोजनेशन की तरफ चलते हैं। सबसे पहले हेलोजनेशन सिमेट्री वाला, देन असिमेट्री वाला बताएंगे। सब बताऊंगा मैकेनिज्म तोड़ के किसको किस पे गिराना है, क्या कंडीशन है, और डायरेक्ट मैकेनिज्म नेम रिएक्शन तो बताऊंगा ही बताऊंगा। तो सबसे पहले हम हेडिंग डालें बच्चों हेलोजनेशन। हेलोजनेशन तो हेलोजनेशन को लिखवाने की जरूरत नहीं है बच्चों, यहीं पर आप डालें क्या हो सकता है, F two, B R two, C L two, I two. आया कहां से बच्चों, ग्रुप सेवनटीन का एलिमेंट है एक्स, टू लगा दिए। फिर कल बाहर आई आंटी, बाहर आई आंटी, आंटी को नहीं लेते। डन बच्चों, इसको नहीं लिखें गुरुजी, कोई दिक्कत नहीं है, इसको मत लिखो बच्चों। क्रिस्टल क्लियर आया, बस इसको ब्रैकेट में बंद कर दें। हेलोजनेशन का मतलब आपको बारी बारी देखने को नहीं मिलेगा। अब आ जाते हैं बच्चों करना क्या है, मुझे बताओ एल्कीन से बनाना है बच्चों। अब अगर मैं आपसे लिख दूं एल्कीन, अब मुझे बताओ बच्चों एल्कीन, एल्कीन होता क्या है, दो तरह की होगी, एक सिमेट्रिकल पढ़ेंगे, एक अनसिमेट्रिकल पढ़ेंगे बच्चों। सिमेट्रिकल से निकालो और एक अनसिमेट्रिकल से निकालो। अगर मैं सिमेट्रिकल की बात करूं बच्चों C H two double bond C H two, बिल्कुल। मुझे बताओ एल का मतलब क्या होता है बच्चों? कार्बन की चेन गुरुजी, यस। एक कार्बन आ जाए बच्चों मैथ, दो कार्बन आ जाए बच्चों एथ, तीन कार्बन आ जाए बच्चों प्रॉप, चार का कार्बन आ जाए बच्चों ब्यूट, ऐसे ही सो ऑन। इन का मतलब क्या होता है बच्चों? कार्बन कार्बन के बीच में कैसा बॉन्ड? डबल बॉन्ड। और ये सिमेट्री है बच्चों, अगर मैं यहां से देखूं इसको काटते हुए तो ये इसके ऊपर लाई करेगी, बिल्कुल। तो सिमेट्रिकल एल्कीन है बच्चों। आपका कॉन्सेप्ट क्रिस्टल क्लियर होता नजर आ रहा है मुझे। डन है बच्चों, बिल्कुल। अब आ जाओ, अब इसमें करेंगे क्या बच्चों? याद रखना बच्चों, सी सी एल फोर की प्रेजेंस में हम अगर C C L, C L two को या बी आर टू को मैं एक्स बोल दूं बच्चों, इनको एक्स टू, सॉरी हाँ एक्स टू बोल दूं बच्चों, एक्स टू। अब मैं एक्स टू करा दूंगा क्योंकि आप असमंजस में नहीं होंगे, क्योंकि halogenation, fluorination, bromination, chlorination, iodination. तो मैं क्या कर रहा हूं बच्चों, बाद में मैं एग्जाम्पल के तौर पर बता दूंगा, मैं एक्स टू ले आता हूं। याद रखना बच्चों, सी सी एल की फोर की प्रेजेंस में जो ये एक्स टू है, अगर ये नहीं होता, मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछ रहा हूं, यहां पर थोड़ा सा मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूं कि अगर सी एल टू है, सी एल, सी एल, अगर कुछ नहीं होता तो ये दोनों सेम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वाले हैं, सेम एलिमेंट है। मैंने आपको क्या कहा था, आप और आपके भाई बहन है, भाई भाई बहन में क्या है, कोई भी चीज समान तरीके से बंटनी चाहिए। अगर ऐसा नहीं है, सपोज करो पापा लाए दो चॉकलेट, आपकी दोनों बहन को दे दी या आपके दोनों भाई को दे दी तो दिक्कत नहीं है, एक एक जब बटेगी जब ही लड़ाई नहीं होगी। तो मुझे बताओ दोनों सी एल टू एक ही है, क्लोरीन है, मुझे बताओ अगर यहां से बॉन्ड टूटेगा तो ये कहेगा तू अपना अपने पास रख, एक चॉकलेट मुझे दे दे, एक इसको, ये वाली कहानी स्पष्ट होती। डन है, दोबारा से दिखा देता हूं, पहले से ही बोला था, कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट है। मुझे बताओ अगर यहां पर क्या था, सी सी एल फोर नहीं लेता, अभी आऊंगा इसका मतलब क्या है, सी सी एल फोर लेने का मतलब क्या है, क्या है। अगर मैं क्या कर रहा हूं, सी एल टू है, सी एल है, सी एल है, मुझे बताओ दोनों का सेम नेचर है। मैं क्या कह रहा हूं, इस बॉन्ड को तोड़ता हूं तो मुझे बताओ ये अपना रख लेगा, ये अपना रहेगा। भाई दो चॉकलेट लाए हो, एक ये ले जाएगा, एक ये ले जाएगा, डन भाई है। अब मुझे बताओ अगर मैं क्या करूं, डॉट डॉट कर दूंगा तो कहानी चलेगी नहीं। मैं क्या कहूंगा, अगर यहां पर एक्स एक्स, यहां क्या करूंगा, अगर मैं ये बात करता हूं एक्स डॉट एक्स डॉट, तो ये जो बात है ये रिएक्शन होगी नहीं। यहां पर क्या है, मुझे इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल की कंडीशन में तोड़ना पड़ेगा। अब आप कह रहे होंगे ये तो भाई बहन है तो कैसे टूट जाएंगे, किसी को डेढ़ दे देंगे पापा तो कहानी चलेगी नहीं, हत्या कर देगा दूसरा। कहने का ये मतलब है लड़ाई हो जाएगी बुरी तरह, एक एक दोनों को देनी पड़ेगी। लेकिन याद रखना अगर पापा खड़े हैं आपने कोई काम के नहीं हो, सपोज करो आप हो और आपकी दीदी है, आपकी दीदी का रिजल्ट आया, आपका आया, आपकी दीदी को अच्छे नंबर आए, आपके बेकार नंबर आए। मुझे बताओ फिर अगर पापा हैं और एक तो रिजल्ट, आपकी हिम्मत है, आप कहोगे पांचों की पांचों चॉकलेट तू रख ले, दोनों की दोनों तू रख ले। पापा हिंड्रेंस की तरह काम कर रहे हैं, अब बराबरी में नहीं टूटेगा, आप बोलोगे थपाड़ा पड़ेगा। कहने का मतलब है पापा बहुत सेकेंगे। क्यों सेकेंगे? एक तो नंबर नहीं लाए, ऊपर से लड़ाई और कर रहे हैं। कहने का ये मतलब है बच्चों, सीधी सी बात है, अब जो अगर मैंने क्या किया, ये सी सी एल फोर आया, ये क्या है एक तरीके से सी सी एल फोर, ये क्या करेगा, एक्स डॉट एक्स, ये पॉजिटिव और नेगेटिव में तोड़ देगा। बच्चों ये क्या होगा, कहने का मतलब है दोनों ट्विंस हैं, दोनों सेम नेचर के हैं, लेकिन एक को तो बना देगा इलेक्ट्रोफाइल, अभी बताऊंगा आपको ये क्या है, और एक को बना देगा न्यूक्लियोफाइल। बच्चों इसको क्या बना देगा, न्यूक्लियोफाइल। अब इन पे आता हूं, मैंने आपको इन दोनों शब्दों का मतलब समझाना है। मुझे बताओ फाइल, आपको अगर मैं सिंपली बात करूं, आपको मैंने, आपने एक शब्द सुना होगा फोबिया। जैसे मैं आपको पानी के पास ले जाऊं, कोई कोई पानी से डरता है, वो कहता है हाइड्रोफोबिया है मुझे। कहने का मतलब है पानी से क्या है, फोबिया। कहने का मतलब है पानी उसका दुश्मन है। मुझे मैं क्या कह दूं एक शब्द में, जैसे फोबिक होता है उसका उल्टा होता है फिलिक। जब फोबिया दुश्मन है तो फिलिक दोस्त होगा, प्यारा होगा, लवर होगा। तो याद रखना, जिस पर भी नेगेटिव चार्ज आ जाता है बच्चों, वो क्या होता है, लवर, न्यूक्लियस लवर। कहने का मतलब है, फाइल का मतलब होता है लवर, किसका, न्यूक्लियस का, प्रोटॉन का लवर। यहां पर इलेक्ट्रोफाइल इलेक्ट्रॉन का लवर, जो इलेक्ट्रॉन से प्यार करता है। अब मैं सिंपल बताऊंगा इलेक्ट्रोफाइल कौन होंगे। इलेक्ट्रोफाइल वो स्पीसीज होंगी बच्चों, कौन सी स्पीसीज होंगी, जो इलेक्ट्रॉन से प्यार करती होंगी। और मुझे बताओ प्यार कौन कब करता है, प्यार जब वो करते हैं जिनको जिस चीज की कमी होती है। तो मुझे बताओ यहां पर पॉजिटिव आएगा क्यों, क्योंकि इसको अगर आपके पास तीन, आपके पापा के पास चार चॉकलेट हैं तो तीन बहन को मिलेंगी, एक मिलेगी, नहीं तो चारों बहन को जीरो। कहने का मतलब है इसके पास इलेक्ट्रॉन आई नहीं, इसको प्यार किसको होगा, चॉकलेटों को, चॉकलेटों से इनको, इसको खाने को मिली नहीं। तो इलेक्ट्रोफाइल को क्या कहते हैं, इलेक्ट्रॉन लवर, इसी को कहते हैं डिफिशियंट स्पीसीज। क्या कहते हैं बच्चों, डिफिशियंट स्पीसीज, डिफिशियंट स्पीसीज। अगर न्यूक्लियोफाइल की बात करूं, न्यूक्लियस लवर है, इलेक्ट्रॉन भर भर के, कोई दिक्कत है क्या ना, एक्सिस ऑफ इलेक्ट्रॉन, समझ गए? भर भर के है, कोई दिक्कत ही नहीं है। डन बच्चों, अब आ जाते हैं मैकेनिज्म पे। तो मुझे नहीं लगता इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल आप लिख लो, और मैं अब अगला जो इसको बताने के बाद जो कराऊंगा लिखा दूंगा इलेक्ट्रोफाइल क्या होता है, न्यूक्लियोफाइल होता क्या है। अब मुझे बताओ जो ये एक्स टू है बच्चों क्या होगा, एक्स पॉजिटिव और एक्स नेगेटिव में टूट जाएगा, ये इलेक्ट्रोफाइल में, ये न्यूक्लियोफाइल में, किसकी प्रेजेंस में, किसके डर से, सी सी एल फोर। अब मुझे बताओ यहां से भी एक बॉन्ड टूटेगा, ये बॉन्ड टूटा, यहां मुझे बताओ यहां पॉजिटिव आएगा या नेगेटिव आएगा, या फिर यहां नेगेटिव आता है यहां पॉजिटिव आता, बात एक ही थी। अब मुझे बताओ अगर ये C S two C S two यहां नेगेटिव है तो यहां पर कौन अटैक करेगा? मुझे बताओ इसको इलेक्ट्रॉन की कमी है, बिल्कुल है, ये इलेक्ट्रोफाइल है, तो इलेक्ट्रोफाइल कहां अटैक करेगा बच्चों? वहां करेगा जहां भर भर के है, तो यहां सी एस टू पर ये अटैक करेगा और यहां पर ये अटैक करेगा। डन मेरे बच्चों, मुझे नहीं लगता आपके कॉन्सेप्ट को कोई दिक्कत हुई होगी। तो एक्स एक्स बात एक ही है, बात एक ही है बच्चों। अब मुझे बताओ, सपोज करो ये लड़का है, ये लड़का है, सपोज करो ये लड़का है तो ये लड़की पे अटैक करेगा, लड़की है लड़के पे, अपोजिट जेंडर से अट्रैक्ट होते हो बच्चों। मुझे बताओ आप खड़े हो, तीन चार लड़की जा रही हैं, तो आप लड़की से अट्रैक्ट होंगे, अगर लड़के हो रहे जा रहे होंगे तो आप देखोगे नहीं देखोगे, या लड़की खड़ी है एक, तीन चार लड़के जा रहे हैं तो लड़की लड़के को देखेगी नहीं देखेगी, बिल्कुल। तो ये कॉन्सेप्ट है अपोजिट जेंडर का अट्रैक्ट करना, समझ रहे हो? अगर बात तीसरी है तो पता ही नहीं है बच्चों, वो आप समझदार हो फिर। क्लियर? तो ये कॉन्सेप्ट था सिमेट्री का बच्चों। तो ये क्या है, अपोजिट जेंडर से अट्रैक्ट होंगे। अगर भैया इलेक्ट्रोफाइल है तो इसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी है, बिल्कुल, तो कौन को पूरी कर सकता है, ये वाला। भैया ये न्यूक्लियोफाइल है एक्सिस में पहले से ही, कहने का मतलब है इसको कोई कमी नहीं है, अटैक मारा यहाँ पर। डन बच्चों, क्रिस्टल क्लियर, नोट करो बच्चों, मैं देख लेता हूं कैमरा सही चल रहा है कि नहीं चल रहा। पहला कॉन्सेप्ट खत्म, डन बच्चों, सही चल रहा है। अब आ जाते हैं बच्चों अनसिमेट्रिकल। सिमेट्री की बात हो गई, अनसिमेट्री। मैं क्या कहूंगा, halogenation का अगर केस है तो सिमेट्री हो या अनसिमेट्री हो, बात एक ही है बच्चों, क्योंकि सिमेट्री हो या अनसिमेट्री हो, अभी दिखा देता हूं। अब अगर अनसिमेट्री की बात हो, अनसिमेट्रिकल alkene हो तो क्या होगा, alkene हो तो क्या होगा, कुछ नहीं, सिंपल है।
मैंने क्या कर दिया इस बार, C S three C H double bond C H two, unsymmetrical alkene है बच्चों, फिर से एक्स टू, इस बार सी एल टू ले लेता हूं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आप समझदार हो। सी सी एल की फोर की प्रेजेंस में मुझे बताओ C L dot C L dot में टूटता, सी सी एल फोर की वजह से C L positive C L negative, क्या बना बच्चों ये न्यूक्लियोफाइल गुरुजी, बिल्कुल। क्यों, कमी है क्या इलेक्ट्रॉनों की? ना, भर भर के हैं, न्यूक्लियस लवर है, इलेक्ट्रॉन की कमी है, क्या बनेगा इलेक्ट्रोफाइल। कौन किससे प्यार करता है? जिसकी कमी होती है। मुझे बताओ बॉन्ड टूटेगा? अब यहां पर बताओ मुझे, थोड़ी सी असमंजस होगी, पॉजिटिव की नेगेटिव, कुछ नहीं है बच्चों। इलेवेंथ के कॉन्सेप्ट पे जा रहा हूं हल्का सा। कभी भी सी एस थ्री मिले, यहां पर ये प्लस इंडक्टिव इफेक्ट देता है और ये क्या करता है, यहां से निकालने की कोशिश करता है, तो यहां क्या आ जाता है, हमेशा याद रखना कभी भी कंडीशन है तो यहां पॉजिटिव आ जाता है या नेगेटिव आ जाता है, प्लस आई शो करता है। अब आप कहोगे अगर मैं इनकी जगह कोई इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वाला सीरीज वाला ज्यादा, जैसे फ्लोरीन ले आता या ऑक्सीजन ले आता, तो वो खींचता या नेगेटिव बनाता पॉजिटिव। जैसे सिंपल एग्जांपल है एक, देखो सी एस थ्री की जगह क्या होता, एक मिनट बच्चों, एफ होता, सी एच होता, डबल बॉन्ड होता, सी एच टू होता। इस बार क्या होता है, ये एफ माइनस आई शो करता, ये देता नहीं, ये खींचता बच्चों, और ये खींचता तो इस बॉन्ड को तोड़ता, तो यहां पॉजिटिव की जगह नेगेटिव लगा देता और यहां पॉजिटिव आ जाता, साइन उल्टा हो जाता, क्योंकि इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है, इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है। ये plus I effect, plus inductive effect देता है, ये माइनस इंडक्ट आई इफेक्ट देता है। अब बच्चों आप कहोगे गुरुजी समझाओ, इसको बताऊंगा ग्यारह में जब आऊंगा, बस आप इतना समझो इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत कम है, प्लस आई है, ये दबाएगा उसको तो पॉजिटिव यहां से प्रोड्यूस करेगा, तो यहां रिचनेस छोड़ेगा, पॉजिटिव छोड़ेगा। डन बच्चों, मुझे नहीं लगता अब आपको कोई दिक्कत हुई होगी। तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी लेस की वजह से प्लस और यहां पर प्लस माइनस। अब मुझे बताओ इलेक्ट्रोफाइल कहां आएगा? अगर मैं इसको कंसीडर करता हूं लड़का, मुझे बताओ पॉजिटिव है तो पॉजिटिव अपोजिट जेंडर को अट्रैक्ट करेगा, ये लड़की है, कहने का मतलब है अगर भैया इलेक्ट्रोफाइल है, कहने का मतलब है भिखारी है, डिफिशियंट कंपाउंड है, कहां अटैक मारेगा? इस पे। अगर इसकी बात करूं कहां अटैक मारेगा? इस पे। तो बच्चों क्रिस्टल क्लियर कॉन्सेप्ट, जो इलेक्ट्रोफाइल है वो डिफिशियंट स्पीसीज पे मारेगा, रिच पे, रिच पे, और वो मारेगा पॉजिटिव पे, पॉजिटिव पे। C S three C H C H two double bond टूटा, C L C L. Done वीरो, अच्छो अच्छे से, मुझे नहीं लगता आपका कोई दिक्कत हुई होगी। हेलोजिनेशन आपका खत्म कॉन्सेप्ट। अब आ जाते हैं, एक दो क्वेश्चन देता हूं आपको और आपको करने होंगे। तो सबसे पहले हेलोजिनेशन की थोड़ी सी प्रैक्टिस करा दूं बच्चों कि कैसे हम करेंगे, क्या करेंगे। तो मैं एक दो एग्जांपल देता हूं और आपसे पूछता हूं, तो इसको बताएं जल्दी से। पहला एग्जांपल C S three C S two C S two B R two. जल्दी से बताओ। अब आपको पता है अगर सी सी एल फोर की प्रेजेंस है तो क्या करना है, बी आर किसमें टूटेगा, पॉजिटिव में और नेगेटिव में। ये क्या है, इलेक्ट्रोफाइल, और ये क्या है, न्यूक्लियोफाइल। मुझे बताओ यहां से बॉन्ड टूटेगा या नेगेटिव की पॉजिटिव? दो दो अटैक मारेंगे, यहां पॉजिटिव या नेगेटिव। क्रिस्टल क्लियर, मारो अटैक। ये किस पे मारेगा, पॉजिटिव पे। ये किस पे मारेगा, ये पॉजिटिव, ये नेगेटिव, गलती हो गई। ये किस पे अटैक मारेगा, पॉजिटिव पे, ये नेगेटिव पे। बना दो C S three C S two C H C S two B R. मुझे नहीं लगता कोई दिक्कत, पलक झपकते आप कॉन्सेप्ट को खत्म करेंगे। क्रिस्टल क्लियर बच्चों, एक आध और दे दूं, कोई जरूरत नहीं है। मुझे नहीं लगता halogenation का आपसे एक भी क्वेश्चन ऐसा हो जो ना बने। डन बच्चों, क्रिस्टल क्लियर कॉन्सेप्ट। अब आ जाते हैं बच्चों hydrohalogenation. किस पे आ जाते हैं बच्चों, hydrohalogenation. ये इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, नेम रिएक्शन आना स्टार्ट हो जाएगी बच्चों। तो दूसरा टॉपिक आज का hydrohalogenation. तो सबसे पहले hydrohalogenation, इससे पढ़ने से पहले ब-, बच्चों, hydrohalogenation पढ़ने से बच्चों मैं क्या है आपको थोड़ा डिफाइन करा दूं बच्चों, इलेक्ट्रोफाइल क्या है, न्यूक्लियोफाइल क्या है। हालांकि आपको समझ तो आ गया होगा इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल। इलेक्ट्रोफाइल को लिखो बच्चों इलेक्ट्रॉन लवर। क्या लिखो बच्चों, अपनी भाषा में लिखना इलेक्ट्रॉन लवर या इलेक्ट्रॉन से प्यार करता हो। दूसरा लिखो, इलेक्ट्रॉन से प्यार कौन करेगा, जिसे इलेक्ट्रॉन की कमी हो। इंपॉर्टेंट है बच्चों, एक दो तीन, अपने नोट्स है, मैंने पहले बताया है, हम जैसे बनाएंगे ऐसे बनाएंगे। इलेक्ट्रोफाइल, इलेक्ट्रॉन लवर, क्योंकि फाइल का मतलब होता है ल-, लवर, इलेक्ट्रॉन से प्यार करेगा, इलेक्ट्रॉन से प्यार करता हो जिसे इलेक्ट्रॉन की कमी हो। क्या कह दूं चौथे नंबर पे, इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट स्पीसीज भी। क्या कह दूं, इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट स्पीसीज। कोई दिक्कत बच्चों? डन, उतारो इसको। अब आ जाता हूं न्यूक्लियोफाइल। न्यूक्लियोफाइल को लिखो बच्चों, लिख लिया होगा, मिटा रहा हूं।
न्यूक्लियोफाइल क्या है बच्चों? न्यूक्लियोफाइल, इसको भी लिखो न्यूक्लियस लवर। न्यूक्लियस में क्या होता है बच्चों? प्रोटॉन, न्यूट्रॉन। लिखेंगे क्या? न्यूक्लियस लवर, न्यूक्लियस से प्यार करता हो। न्यूक्लियस में क्या आएगा बच्चों? प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन, ये तो अनचार्ज होता है, प्रोटॉन लवर आपको पता है, ई पर पॉजिटिव आ जाए। दूसरा लिखोगे, वहां क्या था? इलेक्ट्रॉन की कमी थी, यहां क्या होगा? इलेक्ट्रॉन भरपूर हो, इलेक्ट्रॉन भरपूर, भरपूर हो। कहने का मतलब है इलेक्ट्रॉन की कमी ना, इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज। क्या होगा बच्चों? इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज। कहने का मतलब है अमीर आदमी, बिल्कुल अमीर आदमी, अमीर होगा, भर भर के होंगे, इसको कहते हैं nucleophile, nucleus lover, proton plus neutron, proton कहने का मतलब है इलेक्ट्रॉन भरपूर हो, जिससे प्यार करेगा उसकी कमी नहीं होती। यहाँ इलेक्ट्रॉन से थोड़ी ना प्यार कर रहा, न्यूक्लियस से प्यार करेगा, तो इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज होगी क्योंकि उसको कमी नहीं है। तो बच्चों दोनों को लिखो, इंपॉर्टेंट है अच्छे से। अब आ जाता हूं मैं hydrohalogenation पे, हेडिंग लगाई चुका हूं, आ जाओ सिमेट्री अनसिमेट्री। तो सिमेट्री को पहले खत्म कर लेते हैं, देन आ रहा हूं अनसिमेट्री। तो सिमेट्रिकल सुन लो बच्चों, सिमेट्रिकल alkene, सिंपल सा फिर से एग्जांपल लिया बच्चों, hydrohalogenation लेना है और सिमेट्रिकल alkene. अब मुझे बताओ C H two double bond C H two लिया, इस बार hydrohalogenation है तो मुझे बताओ एच सी एल हो सकता है, एच एफ हो सकता है, एच बी आर हो सकता है, एच आई हो सकता है। ये बता ही चुका हूं आपको। कहने का मतलब है हाइड्रोजन के साथ हेलोजनेशन होना चाहिए। मुझे बताओ किससे रिएक्ट कराऊं, एच सी एल बोल दूं, बिल्कुल एच एक्स से बोल देता है, एच सी एल से कर लो। अब आ जाओ, अब मुझे बताओ बच्चों, यहां पर तो बहन भाई है ही नहीं, पापा चार चॉकलेट लाए, तीन बहन को एक भाई को, तो दिक्कत थी, यहां पर तो पहले से ही है। मैं आपसे पूछूं एच और सी एल में कौन इलेक्ट्रोनेगेटिव ज्यादा है? सी एल, तो क्या होगा? एच पॉजिटिव सी एल नेगेटिव। मुझे बताओ अपने आप एच पॉजिटिव में टूटेगा सी एल नेगेटिव में, ये इलेक्ट्रोफाइल बन जाएगा, ये न्यूक्लियोफाइल बन जाएगा। क्या रीजन है बच्चों, अभी बताता हूं। ये न्यूक्लियोफाइल बना, क्यों बना, कैसे बना, सुन लो। मुझे बताओ बच्चों, क्लोरीन और हाइड्रोजन की अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की बात करूं तो क्लोरीन की जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ क्लोरीन लगभग 3 के आसपास होती है बच्चों, और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ हाइड्रोजन बच्चों 2.1 के आसपास होती है। तो इसमें जमीन आसमान का अंतर है। अगर HCl है तो H से Cl लेके भग जाएगा और यहां पार्शियल नेगेटिव पार्शियल पॉजिटिव बना लेगा। कहने का मतलब है इसको भिखारी बना देगा और कुल रिच बन जाएगा। क्या रीजन है? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बच्चों। तो मैं आपको इलेक्ट्रोफाइल न्यूक्लियोफाइल बता ही चुका हूं, अब मैं कर रहा हूं रफ। मुझे बताओ सारे खींच ले गया, बिल्कुल, तो खुद पे नेगेटिव चार्ज कर लिया। मैं बता चुका हूं न्यूक्लियोफाइल क्या था बच्चों, इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज। इलेक्ट्रोफाइल क्या था, इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट स्पीसीज। समझ गए? अब मैं एक एग्जांपल ले रहा हूं प्यारा सा। सपोज करो आपकी शादी हो गई, लड़की है, आप हो। अगर मुझे बताओ आपने लिया दहेज, आपको दिक्कत होगी? बिल्कुल, वो तो रोज चांद पे जूते मारेगी, सीधी सी बात है। मुझे बताओ लड़की की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है, दहेज ले लिया आपने, तो आप क्या रोज पिट रहे हो? तो यही कंडीशन दिख रही है पहले से। तो मुझे बताओ क्यों पिट रहे हो आप? यही तो मकसद है, इसलिए पिट रहे हो, उसकी डोमिनेंसी ज्यादा है। भाई उसके भी तो मम्मी पापा ने उसको पढ़ाया है, फिर आपका क्या हक बनता है? तो वो क्या है, रोज घर में लड़ाई होगी और आप में पड़ेंगे जूते। तो ये है आपकी पत्नी श्री, ये हो आप, तो आप पॉजिटिव, ये नेगेटिव, डोमिनेंसी इस पे ज्यादा होगी। अब क्या है, आपने शादी की और आपने शादी ऐसी की जिसमें क्या है, दोनों कोई कुछ नहीं मिला, जो मम्मी पापा ने दिया दिया। तो HCl, आप भी हो ये भी है, तो जैसे चलता है आपको पता है, आपकी बात आप ये हो, आपकी वाइफ ये है, आपकी बात भी चलेंगी और आपकी वाइफ की भी, क्योंकि आपको पता है हमारे समाज में जो लड़के हैं उन्हीं को पुरुष प्रधान देश माना जाता है, इसलिए पॉजिटिव नेगेटिव तो ये चलेगा, क्योंकि पत्नी बात मानेगी। समझ गए ना, लड़ाई झगड़े ना कुछ, क्यों? क्योंकि सबको साथ साथ समान चलेगा। क्लियर बच्चों? इसको मेरा बोलने का कोई वो ना लें पर्सनली, बस समझाने की वो थी कॉन्सेप्ट। क्रिस्टल क्लियर? आ जाओ। अब मुझे बताओ, अगर यहाँ H पॉजिटिव है, Cl नेगेटिव है, मुझे बताओ यहाँ से बॉन्ड टूटेगा? किसी पे पॉजिटिव डाल दूं किसी पे नेगेटिव, क्योंकि इससे तो जुड़ा ही नहीं है। मुझे बताओ पॉजिटिव लड़का है, कहाँ जाएगा? लड़की पे। कहने का मतलब है ये इलेक्ट्रोफाइल है बच्चों। क्या है? इलेक्ट्रोफाइल। इलेक्ट्रोफाइल क्या है? इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट स्पीसीज। रिच कौन सी है? ये अटैक मारेगा। ये कहाँ अटैक मारेगा? इस पे। तो बच्चों क्या हो जाएगा? C H two C H two, इस पे किसने अटैक मारा? सी एल ने कि एच ने? एच ने, इस पे सी एल ने। कंपाउंड खत्म। क्रिस्टल क्लियर मेरे बच्चों, मुझे नहीं लगता आपको कोई दिक्कत हुई होगी। सारे कॉन्सेप्ट आपके धुआं धुआं करते जा रहा हूं जैसे जैसे आगे बढ़ता जा रहा हूं। आओ बच्चों अब पढ़ते हैं अनसिमेट्रिकल एल्कीन पर। कॉन्सेप्ट से भी बताऊंगा बच्चों और नेम रिएक्शन से भी, इंपॉर्टेंट है अनसिमेट्रिकल एल्कीन।
अनसिमेट्रिकल alkene. तो अनसिमेट्रिकल alkene की अगर बच्चों बात करेंगे तो मैं लिख दूं C S three C H double bond C H two. फिर से मैं एग्जांपल ले लेता हूं एच बी आर का। अब मैं क्या है, सबसे पहले बच्चों मैकेनिज्म से कराऊंगा आपको। किससे? मैकेनिज्म से। आपको फिर से पता है बी आर भाई सी एल का ही एग्जांपल ले लेता हूं क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक्स जितने भी हैं एस से तो सबकी ज्यादा होगी, फिर आप दिक्कत ना हो। मुझे बताओ H positive C L negative में टूट जाएगा? बिल्कुल। ये क्या है? इलेक्ट्रोफाइल। ये क्या है बच्चों? न्यूक्लियोफाइल। मैकेनिज्म की बात कर रहा हूं। मुझे बताओ ये डबल बॉन्ड टूटेगा, इस पे पॉजिटिव आएगा कि इस पे पॉजिटिव आएगा? असमंजस, कुछ असमंजस नहीं, हटाओ। मैं क्या कह रहा हूं, डबल बॉन्ड है, इसको देखो, मुझे बताओ ये इलेक्ट्रोनेगेटिव ज्यादा है कि कम है? मुझे बताओ सी एस थ्री पे प्लस इंडक्टिव इफेक्ट देगा तो जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होगी ना बच्चों इसकी कम होगी, और कम होगी तो ये पुश करेगा। जब ये पुश करेगा बच्चों इसको हटाएगा और यहाँ पॉजिटिव लगा देगा या नेगेटिव लगा देगा। बच्चों ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट है। कभी भी अगर ये डबल बॉन्ड से जो एलिमेंट जुड़ा है उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है, मीथेन है, ईथेन है, प्रोपेन है, तो ये प्लस इंडक्टिव इफेक्ट शो करता है, या पॉजिटिव और या नेगेटिव डबल बॉन्ड को तोड़ के। अब मुझे बताओ H पॉजिटिव है, इलेक्ट्रोफाइल है, किसको ढूंढ रहा है? रिच स्पीसीज को, टपका दो। ये किसको ढूंढ रहा है? डिफिशियंट स्पीसीज को। आ गया answer C S three C H C S two, positive पे क्या गया सी एल, नेगेटिव पे क्या गया एच। डन मेरे बच्चों, haloalkane बना दिया, बिल्कुल बना दिया। ये तो थी मैकेनिज्म, लेकिन अगर मैं बात करूं बच्चों इसकी, इसी को कहेंगे नेम रिएक्शन मार्कोनिकॉफ रूल। क्या कहेंगे बच्चों? मार्कोनिकॉफ। अभी आ रहा हूं, इसी को दोबारा से लिख रहा हूं बच्चों। ये तो मैंने बताया था मैकेनिज्म, आपको मैकेनिज्म अच्छे से आना चाहिए, रूल आपको याद ही नहीं करने दूंगा मैं, पहले बता चुका हूं। अब हेडिंग डालो बच्चों मार्कोनिकॉफ रूल। क्या बच्चों? MarkovNikov rule, MarkovNikov rule, spelling देख लेना बच्चों, मार्कोनिकॉफ रूल्स। आ जाओ, फिर से मैंने क्या किया बच्चों, C S three unsymmetrical alkene डाली, एस सी एल डाला बच्चों। अब क्या करना है, मार्कोनिकॉफ क्या कहते हैं बच्चों सुनो, यहां पर क्या ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव में टूटेगा। मार्कोनिकॉफ ने ये कहा जो न्यूक्लियोफाइल है बच्चों वो उस कार्बन पर अटैक करेगा, यहां से डबल बॉन्ड टूटेगा और वो उस कार्बन पर अटैक करेगा जिस कार्बन में जो हाइड्रोजन का नंबर है वो लेस है। कहने का मतलब है ये क्लोरीन यहां पर अटैक करेगा, हाइड्रोजन यहां पर अटैक करेगा। बात वही है क्या मैकेनिज्म वाली बच्चों? बिल्कुल मेरे बच्चों, कॉन्सेप्ट क्रिस्टल क्लियर है आपके।
क्या बताया आपके गुरुजी ने या मार्कोनिकॉफ ने? मैंने ये मैकेनिज्म से बताया था, प्लस आई शो करता था या पॉजिटिव या नेगेटिव, फिर अटैक कराता था इलेक्ट्रोफाइल न्यूक्लियोफाइल। मार्कोनिकॉफ ने क्या कहा? मार्कोनिकॉफ एक साइंटिस्ट आए, उन्होंने कहा H positive Cl negative electrophile nucleophile बना। न्यूक्लियोफाइल उस कार्बन पर अटैक करेगा, डबल बॉन्ड टूटेगा, और न्यूक्लियोफाइल Cl नेगेटिव जो है न्यूक्लियोफाइल है, ये उस कार्बन पर अटैक करेगा मेरे बच्चों जिस कार्बन पर जो हाइड्रोजन की संख्या है वो कम है। तो मैं क्या कह दी, ये है मार्कोनिकॉफ रूल। मुझे नहीं लगता आपके कॉन्सेप्ट में कोई दिक्कत है। हेडिंग डालो मार्कोनिकॉफ रूल और धड़ाके से हम कॉन्सेप्ट को खत्म करते हैं। हिंदी में ही लिखाऊंगा बच्चों बिल्कुल। तो आ जाओ बच्चों, मार्कोनिकॉफ होता क्या है, तो लिखो हेडिंग डाल के मार्कोनिकॉफ रूल, मार्कोनिकॉफ रूल। अब आप कहोगे अगर एक्सप्लेन करने के लिए आ जाए गुरुजी हिंदी में लिखें, बिल्कुल आप इतने परिपक्व के इंग्लिश में बना सकते हो। तो क्या लिखोगे? Markovnikov, nucleophile attack on that carbon which has less number of hydrogen. Done मेरे बच्चों, बिल्कुल। तो न्यूक्लियोफाइल वहां अटैक करेगा बच्चों जिस कार्बन पे लेस नंबर ऑफ हाइड्रोजन होंगे। इसको नोट करो बच्चों, मार्कोनिकॉफ खेल खत्म। कुछ भी हो, H B R O, H F O, S C L O, H I O, hydrohalogenation. Unsymmetrical alkene के लिए हाइड्रो, hydrohalogenation है, H C L O, H B R O, H F O, H I O, कुछ भी हो, न्यूक्लियोफाइल इलेक्ट्रोफाइल बना सकते हो। न्यूक्लियोफाइल को उस पर अटैक करा दो जिस पर क्या है, कम नंबर के हाइड्रोजन, जिस कार्बन पर कम हाइड्रोजन हो। डन है बच्चों। अब आ जाओ बच्चों, एक और रूल है एंटी मार्कोनिकॉफ, इसको सुनो, कुछ नहीं है, सिंपल सी बात करेंगे आपके गुरुजी। एंटी मार्कोनिकॉफ होता क्या है बच्चों? एंटी मार्कोनिकॉफ ये क्या है, लगता कब है और होता क्या है? माल एंटी मार्कोनिकॉफ, स्पेलिंग देख लेना बच्चों, मैं इंग्लिश का टीचर नहीं हूं लेकिन गलत नहीं होगी जहां तक है, लेकिन हो जाए तो माफ कर देना। तो एंटी मार्कोनिकॉफ क्या होता है, इन्होंने क्या कहा बच्चों, थोड़ा सा एग्जांपल से ही बताता हूं। ये भी अनसिमेट्रिकल एल्कीन हाइड्रोहेलोजनेशन के लिए थे। अब इसको पहचानोगे क्या बच्चों, जब ये रिएक्शन आएगी ना, यहां पर जो है दो तीन चीज मिलेंगी। एक तो मिलेगा पेरोक्साइड इफेक्ट, ये लिखा हो सकता है एस टू ओ टू, अभी बताऊंगा, या ये लिखा हो सकता है खराश इफेक्ट, बच्चों अगर peroxide इफेक्ट या खराश इफेक्ट लिखा मिल जाए तो याद रखना एच बी आर के लिए। अब आप कहोगे H C L H F, एक चीज सुन लो बस, anti Markovnikov H F, H C L, H B R, H I. Important सूचना है बच्चों, ध्यान रखना। ये H F, H C L, H I इन तीनों के लिए काम नहीं करता। अगर आए ये भी लिखा हो और ये तीनों आए तो मार्कोनिकॉफ ही लगाना, ये केवल ट्रू है एच बी आर के लिए। अब एक और सच सुनो, कोई दिक्कत नहीं, एच एफ ओ, एच सी एल ओ, H B R O, H I O, अगर यहां पर क्या है चारों इसको छोड़ के, बी आर को छोड़ के तीनों हो तो हमें एंटी मार्कोनिकॉफ रूल नहीं लगाना है, चाहे परऑक्साइड इफेक्ट हो, खराश इफेक्ट हो, कुछ भी लिखा हो, हमें मार्कोनिकॉफ सिंपल लिख के आना है। अब आप कह रहे हो क्या कहना चाह रहे हैं गुरुजी, मैं ये कहना चाह रहा हूं बच्चों, अभी एक एग्जांपल से बताऊंगा। अगर मैं क्या कर रहा हूं, यहां एच बी आर की जगह एच सी एल कर देता तो ये क्या है, परऑक्साइड इफेक्ट, खराश इफेक्ट मतलब नहीं है। यहां ये H positive C L negative में टूटेगा। न्यूक्लियोफाइल किस कार्बन पर अटैक करना चाहिए था मार्कोनिकॉफ के अकॉर्डिंग, ये करना चाहिए था यहां पर भाई लेस कम नंबर ऑफ हाइड्रोजन पे, लेकिन ये अटैक इधर कर जाएगा इस बार, समझ गए। वहीं पर अभी मैं आ रहा हूं थोड़ा सा जस्ट, तो मैं क्या एंटी मार्कोनिकॉफ समझ-, समझाया हूं, तो ये क्या है केवल और केवल एच बी आर के लिए। किसके लिए बच्चों, एच बी आर। अगर परऑक्साइड इफेक्ट या खराश इफेक्ट दिखता है तो याद रखना ये H positive B R negative में टूटेगा, आपको पता है एक इलेक्ट्रोफाइल तो एक न्यूक्लियोफाइल, फिर से ये डबल बॉन्ड टूटेगा। याद रखना एंटी मार्कोनिकॉफ क्या है, मार्कोनिकॉफ की उल्टी बात। इन्होंने कहा न्यूक्लियोफाइल वहां पर अटैक करेगा जहां पर कार्बन के नंबर जा, का, उस कार्बन पर अटैक करेगा जहां पर हाइड्रोजन के नंबर ज्यादा हैं। उल्टी बात कह गए बच्चों, C S three, C H, C H two, ये डबल बॉन्ड था, इसको हटाया, इस कार्बन पर एक हाइड्रोजन, इस पे दो, तो न्यूक्लियोफाइल कहां अटैक करेगा, उस हाइड्रोजन पे जिस, जिस उस कार्बन पर जिसके हाइड्रोजन नम-, हाइड्रोजन का नंबर ज्यादा है, तो बी आर इधर अटैक करेगा, एच इधर अटैक करेगा। ये बात कही बच्चों एंटी मार्कोनिकॉफ ने, इसको लिख लेते हैं। अगर दो चीज दिख जाती है परऑक्साइड इफेक्ट और खराश इफेक्ट, तो तुरंत दिमाग में आना चाहिए, बात उल्टी हो जाएगी। लिख दें बच्चों, nucleophile attack on, attack on that carbon, that carbon in which More number of hydrogen is present, जितने नंबर ऑफ हाइड्रोजन प्रेजेंट जिसमें ज्यादा होंगे उस पर अटैक करेगा। न्यूक्लियोफाइल कहां अटैक करेगा? On that carbon on which, on which more number of hydrogen is present. कहने का ये मतलब है किसकी प्रेजेंस में खराश इफेक्ट दिख जाए, क्या दिख जाए? खराश इफेक्ट दिख जाए, क्या दिख जाए? परऑक्सी लिंकेज या परऑक्साइड इफेक्ट, क्या दिख जाए? परऑक्साइड इफेक्ट। और किसकी इफेक्ट में? एच बी आर के लिए। यह है मार्कोन, एंटी मार्कोनिकोव रूल। डन बच्चों, अब मैं दो चार क्वेश्चन कराता हूं और आपको देखता हूं आपके कॉन्सेप्ट कितने स्ट्रांग हुए। और इस लेक्चर में मुझे नहीं लगता अब मैं आपके लिए कुछ छोड़ के आया हूं। हर चीज इलेक्ट्रोफाइल से लेके न्यूक्लियोफाइल से लेके हर चीज समझ गए बच्चों। अब एक दो एग्जाम्पल और कॉन्सेप्ट खत्म। अब मैं कराता जा रहा हूं, आप बताना क्या है। आप कॉन्सेप्ट से भी समझा सकते हो। हालांकि HCl peroxide effect, oxide effect, जल्दी से बताओ। अब मैं थोड़ा सा आपसे बोलूंगा, HCl है, H पॉजिटिव, Cl नेगेटिव में टूट जाएगा बच्चों, बिल्कुल टूट जाएगा भाई। इलेक्ट्रोनेगेटिव ये ज्यादा है, कम है। अब मुझे बताओ peroxide effect, anti Markovnikov क्या लगना चाहिए? क्या एंटी मार्कोनिकोव लगना चाहिए बच्चों? नहीं लगना चाहिए मेरे बच्चों। HCl है, HBr नहीं है गुरुजी। काटो काटो, सेम लगा दो CH3, इसका मतलब है एंटी मार्कोनिकोव नहीं, मार्कोनिकोव लगेगा मेरे बच्चों, मार्कोनिकोव। इसका क्या इफेक्ट है? कोई मतलब नहीं है। HBr होता तो मतलब है मार्कोनिकोव। क्या करूंगा? CH3, CH2, CH, CH2। Nucleophile किस पे अटैक करेगा? जो हाइड्रो, जिस कार्बन पर हाइड्रोजन जो नंबर है वो कम है कि ज्यादा है? ज्यादा। समझ गए बच्चों? तो यहां पर क्या आएगा? Br, और यहां पर क्या आएगा? H। क्रिस्टल क्लियर मेरे बच्चों। तो ये हो गई मार्कोनिकोव। ना ना ना, कम पे आएगा ना, तो एंटी बी आर थोड़ी ना होगा, C L, sorry H C L B R, ये तो मैंने बताया है बच्चों, समझ गए, कोई दिक्कत नहीं, क्रिस्टल क्लियर। तो ये था आज का टॉपिक बच्चों। मैं आप सभी का अपना निशांत चौधरी। बच्चों मैं आपसे एक चीज बोलूंगा, अब मैं थोड़ी फ्रीक्वेंसी को बढ़ा रहा हूं, 3 से 4 वीडियो डालूंगा पर, और जल्दी से ऑर्गेनिक को खत्म करूंगा। मेरी वीडियो 5-6 दिन से आई नहीं बच्चों, मुझे क्या था थोड़ा सा छाले वगैरह की दिक्कत हो गई थी बच्चों, और, अ, दाने भी निकल आए थे एक दो, और मैं क्वेश्चंस फिजिक्स के क्वेश्चनों पर भी काम कर रहा था बच्चों। मैं आपसे हाथ जोड़ के निवेदन कर रहा हूं, मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो बच्चों, लाइक करो, सब्सक्राइब करो, बहुत ज़्यादा शेयर करो, किसी का फायदा होता है तो उसमें आपका ही बेनिफिट है। धन्यवाद बच्चों।